हेलो बच्चों, कक्षा दो में आज हमारा विषय है सामाजिक ज्ञान और उप विषय है jal pradushan। आइए worksheet को हल करते हैं। प्रश्न एक, नीचे दिए गए चित्रों में से jal pradushan को दर्शाने वाले चित्रों की क्रम संख्या अपनी कॉपी में लिखें। पहला चित्र दिया गया है, इसमें jal pradushan का कारण है क्योंकि इसमें एक व्यक्ति कचरा पानी में डाल रहा है। ये नंबर हम अपनी नोटबुक में नोट करेंगे। दूसरा चित्र जिसमें एक जंगल से झरना बह रहा है, यह jal pradushan का कारण नहीं है, इसे हम नोट नहीं करेंगे। आगे चलते हैं। आप देख रहे हैं कि यहाँ से कुछ केमिकल जाके पानी के अंदर मिल रहा है जो कि पानी को प्रदूषित कर रहा है। यह नंबर अपनी कॉपी में नोट कीजिए। इसके बाद ये कुछ गंदगी है जो कि पानी के अंदर है, जो कि पानी को गंदा कर रही है। यह भी jal pradushan का कारण है। पांचवें चित्र में कुछ, अ, कर्मचारी पानी को साफ कर रहे हैं, यह jal pradushan का कारण नहीं है। ती-, छठे चित्र में आप देख रहे होंगे कि पानी के अंदर काफ़ी गंदगी है, प्लास्टिक की बोतलें पड़ी हुई हैं जो कि jal pradushan का कारण है। इसको भी कॉपी में नोट करेंगे। सातवें चित्र में कोई भी jal pradushan का कारण नहीं है। आठवें चित्र में भी कुछ कर्मचारी पानी को साफ करने की कोशिश कर रहे हैं, यह jal pradushan का कारण नहीं है। नौवें चित्र में गंदगी पानी के अंदर बह रही है, यह jal pradushan का कारण है। दसवें चित्र में नालों का गंदा पानी जाकर साफ पानी में, नदियों के साफ पानी में मिल रहा है, जो कि jal pradushan का कारण है। जिन नंबर्स को हमने सर्कल किया है, इन सभी नंबर्स को हम अपनी नोटबुक में नोट करेंगे। प्रश्न दो, jal pradushan फैलाने वाले किन्हीं तीन कारकों के नाम लिखिए। पहला कारक है कारखानों से निकलने वाले रासायनिक पदार्थों से jal pradushan होता है। दूसरा कारण है कृषि में उपयोग होने वाले कीटनाशक दवाइयों के कारण jal प्रदूषित होता है। और तीसरा कारण हम लिखेंगे कि नालों के गंदे पानी के कारण, जब नालों का गंदा पानी जाकर साफ पानी में मिल जाता है तो वह जल को प्रदूषित करता है। प्रश्न तीन, जब आपके माता-पिता बच्चे थे तब जल आज जितना प्रदूषित नहीं था। अपने माता-पिता से चर्चा कीजिए कि तब से अब तक जल की गुणवत्ता में क्या बदलाव आए हैं और क्यों।
आप अपने माता पिता से पता करेंगे कि उनके समय में पानी की क्या स्थिति थी और आज क्या गुणवत्ता में क्या चेंज आए हैं, क्या बदलाव आए हैं। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे। मेरे माता पिता के समय में लोग कुओं, बावड़ियों से पानी भरते थे। उन्हें पानी को पीने योग्य बनाने के लिए फ़िल्टर आदि की आवश्यकता भी नहीं होती थी, लेकिन आज अगर पानी फ़िल्टर किए बिना प्रयोग किया जाए तो वह बीमारियों का कारण बन जाएगा। इसी के साथ आज की हमारी यह वर्कशीट पूरी होती है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।